नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन 1441 Recipes में आपका स्वागत है। आज हम आपको चटाकेदार एक अलग ही टेस्ट के साथ सूखी तुअर में ढोकली कैसे बनती है वो दिखाएंगे। ऊपर से जो तड़का लगेगा वो आपकी उंगलियां चबाने के लिए मजबूर कर देगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे सूखी तुअर ली है, नाप के हिसाब से एक कप लेना है। इसको हम सबसे पहले बॉईल कर लेंगे और बॉईल करने से पहले हम वॉश कर लेंगे और प्रेशर कुकर में ऐड कर लेंगे। एक साइड गर्म पानी करने के लिए रख दिया था। तुअर के साथ ही हमें यहाँ पे नमक ऐड कर लेना है और अच्छे से बॉईल कर लेंगे। तब तक हम दूसरी तरफ एक और आधा कप जितना गेहूं का आटा लेंगे। आटे को हमें अच्छे से गूंथना है। थोड़ा टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर लेंगे ताकि हमारी ढोकली है उसका टेस्ट बहुत ही अच्छे से आए। थोड़ा चुटकी भर हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें यहाँ पे तेल का मोइन ऐड करना है। एक और आधा कप के हिसाब से एक बड़ा चम्मच तेल ऐड करना पड़ेगा। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे आप रोटी का आटा गूंथते हो वैसे ही गूंथ के रेडी करना है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से गूंथ लेंगे। आटा गूंथ के रेडी हो गया है। अब हम आटे को सेट करने के लिए 10 मिनट तक साइड में छोड़ देंगे। तक हम ढोकली का मसाला बनाना शुरू करेंगे। अब हम दूसरी तरफ बड़ा बर्तन लेंगे, उसमें 3 चम्मच तेल ऐड करेंगे। तेल को गरम कर लेंगे। तेल गरम हो गया है। एक चम्मच जितना सरसों के दाने ऐड करेंगे। सरसों के दाने चटक गए हैं। अब हम एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे। साथ में क्रश किया हुआ हरी मिर्च, अदरक, लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। अच्छे से सौटे कर लेंगे। हल्का सा कलर चेंज करना है हमें। महक भी बहुत अच्छे से आने लग गई है। एक टमाटर ऐड कर लेंगे। इसको हमने स्लाइड में कट कर लिया है। अच्छे से चला लेंगे। टमाटर को हम हल्का सा सॉफ्ट कर लेंगे। टमाटर को जल्दी से पकाने के लिए हम यहाँ पे ऊपर से नमक ऐड कर लेंगे टेस्ट के हिसाब से। हमने तुअर को बॉईल करते वक्त भी हमने नमक ऐड किया था, उसी हिसाब से हमें नमक ऐड करना पड़ेगा। 2 मिनट तक टमाटर को पकने देंगे।
दो से तीन मिनट हो गई है। यहाँ पे टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं, आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया तरीके से। अब हम इसमें ग्रीन लीव्स ऐड कर लेंगे, इसको अच्छे से मिला लेंगे। अब हमें खड़े मसाले में यहाँ पे एक चम्मच सूखी लाल मिर्च लेना है। सूखी लाल मिर्च हमने रेशम पट्टी ली है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया जीरे का पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला। गरम मसाला हमने घर पर ही बनाया है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाला आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। दो मिनट तक हम मसाले को होने देंगे। दूसरी तरफ हमारा कुकर ठंडा हो गया है, बीच में चेक कर लेंगे। आप देख सकते हो हमारी तुवर है वो बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गई है और फटाफट से भी हो गई है। बॉईल करने की इजी और गैस की भी बचत होगी, वही ट्रिक से बॉईल किया है। वो ट्रिक आपको हम आज ही दूसरे वीडियो में दिखाएंगे और डिस्क्रिप्शन में भी वो लिंक ऐड किया हुआ है। मसाले हो गए हैं, तुवर को ऐड कर लेंगे और यहाँ पे जो पानी लिया था वो वेस्ट नहीं जाने देना है। तुवर को पानी से निकाल लेंगे, ये पानी हम रहने देंगे, ग्रेवी में यही पानी यूज़ करना है। तुवर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमें तुवर को दो से तीन मिनट तक पकने देंगे ताकि मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए और तुवर के अंदर मसाले का टेस्ट आ जाए। अब हम जो बॉईल करने के लिए जो पानी रखा था वो पानी लेंगे। यहाँ पे हमारी तुवर अच्छे से मिक्स हो गई है, वो पानी को ऐड कर लेंगे। वो पानी ऐड कर लिया है, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ऊपर से हम तीन कप जितना पानी ऐड कर लेंगे ग्रेवी के लिए। अब हम इसमें उबाल आने देंगे, तब तक हम रोटी बेल लेंगे। रोटी बेलना शुरू कर लिया है। यहाँ पे रोटी हमें मीडियम थिकनेस में बेलना होगा, ज़्यादा पतली रखेंगे तो ग्रेवी में डालने के बाद ज़्यादा सॉफ्ट होके ग्रेवी बन जाएगा। यहाँ पे रोटी बेल के साइड में रखते जाएंगे। रोटी रख के ऊपर से थोड़ा आटे से डस्ट कर लेंगे ताकि रोटी हमारी चिपके नहीं।
रोटी बेल ली है, दूसरी तरफ ग्रेवी में उबाल आना शुरू हो गया है। अब हम एक बड़ा चम्मच गुड़ ऐड कर लेंगे। यहाँ पे आप गुड़ की जगह चीनी ऐड कर सकते हो और नींबू का रस ऐड कर लेंगे। इसकी जगह आप इमली भी ऐड कर सकते हो। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारी ढोकली जितनी खट्टी मीठी होगी उतनी बढ़िया टेस्ट आएगा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उबाल आना शुरू हो गया है। अब हम रोटी कट करके रेडी कर ले करना होगा। इस तरह से हम कट कर लेंगे। छोटे बड़े आपको जैसा पसंद हो वैसा कट कर सकते हो। दोनों तरफ से कट करना है। रोटी को हमें जब उबाल आना शुरू होगा तभी ऐड करना होगा। थोड़ा थोड़ा करके एक एक करके ऐड करते जाएंगे। इस तरह से इस तरह से हम सारी रोटियां कट करके ऐड कर लेंगे। हमने सारी रोटियां ऐड कर लिया है। अब हम इसको पाँच से छः मिनट तक पकने देंगे। यहाँ पे तुवेर जो ऐड किया है वो ऑलरेडी बॉयल है, मगर रोटी कच्ची है, वो पकने में पाँच से छः मिनट लेगा। अच्छे से पक जाएगी। गैस की फ्लेम स्लो टू मीडियम रखेंगे। हमारी ढोकली बनके रेडी हो गई है। अब हम सर्व करके ऊपर से तड़का लगाएंगे। तड़के के लिए हमने यहाँ पे एक और आधा चम्मच जितना तेल लिया है। उसमें हम सरसों के दाने ऐड करेंगे। चटक जाने के बाद जीरा ऐड करना है। जीरा हो जाए बाद में हम दो सूखी लाल मिर्च ऐड कर लेंगे और गैस की फ्लेम बंद करके प्लेट के पास ही हम ऊपर से तिल ऐड कर लेंगे और कलर लाने के लिए सूखी लाल मिर्च कश्मीरी, छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच थोड़ी सी हींग ऐड कर लेंगे और करी पत्ता ऐड कर लेंगे और ऊपर से ऐड कर लेंगे।
गैस गैस बंद हो गया।
ऊपर से थोड़ा धनिया ऐड कर लेंगे। सर्व कर लिया है। साथ में प्याज और कच्चा सींग तेल ऊपर से ऐड करने के ऐड करके खाने का मज़ा ही कुछ और है। और नींबू और पापड़, वाह, देख के ही आपको खाने का मन हो गया हो। जल्द से आप भी शाम को बनाइए और टेस्ट का मज़ा लीजिए। और उसके पहले एक कमेंट और लाइक और शेयर करना ना भूलें।